Hello friends, welcome to my channel learn economics. आज हम बात करेंगे कि perfect competition में प्राइस कैसे निर्धारित होता है। perfect competition की डेफिनेशन एंड features मैंने अपने फर्स्ट वीडियो में बताए हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का topic price determination in perfect competition, means पूर्ण प्रतियोगिता में कीमत निर्धारण। perfect competition में प्रोडक्ट का प्राइस वहाँ निर्धारित होता है जहाँ डिमांड एंड सप्लाई एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। इस पॉइंट को equilibrium point कहते हैं और इस प्राइस को equilibrium price कहा जाता है। perfect competition में प्राइस इंडस्ट्री द्वारा डिसाइड होता है, ना कि किसी एक सेलर या फर्म द्वारा। इसे हम एक टेबल की मदद से समझ सकते हैं। जब प्रोडक्ट का प्राइस फाइव रुपीज़ है तो supply fifty dozen and demand ten dozen है। अब सेलर्स अपने प्रोडक्ट की बिक्री बढ़ाने के लिए प्राइस को कम कर देंगे, जिससे डिमांड बढ़ जाएगी और सप्लाई कम हो जाएगी। जब प्राइस थ्री रुपीज़ होगा तो डिमांड एंड सप्लाई दोनों बराबर होंगे, यानी दोनों थर्टी डोजन हैं। अब मान लीजिए कि प्राइस थ्री रुपीज़ से कम होकर टू रुपीज़ हो जाता है, तो यहाँ डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम है। जब डिमांड ज़्यादा होगी और सप्लाई कम होगी तो इससे बायर्स के बीच में कंपटीशन बढ़ जाएगा, जिससे प्राइस बढ़कर फिर से थ्री रुपीज़ हो जाएंगे। इसे हम एक डायग्राम की मदद से समझ सकते हैं। डायग्राम में ओ एक्स एक्सिस पर आउटपुट या क्वांटिटी है और ओ वाई एक्सिस पर प्राइस है। डी डी इंडस्ट्री का डिमांड कर्व है जो डाउनवर्ड स्लोपिंग है। ये डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है डिमांड कर्व? डिमांड कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग इसलिए होता है क्योंकि जैसे जैसे प्राइस घटता जाता है डिमांड बढ़ती जाती है। और सप्लाई कर्व हमेशा अपवर्ड स्लोपिंग होता है। ये इसलिए होता है क्योंकि जैसे जैसे प्राइस बढ़ता जाता है अपने प्रॉफिट मार्जिन के लिए प्रोड्यूसर और ज़्यादा प्रोडक्शन करता जाता है, जिससे सप्लाई बढ़ती चली जाती है। तो डिमांड एंड सप्लाई एक दूसरे को ई पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं, मींस ई पॉइंट पर डिमांड एंड सप्लाई एक दूसरे के बराबर हैं। अगर प्राइस बढ़कर पी वन हो जाता है तो सप्लाई भी डिमांड से ज़्यादा हो जाएगी, जिससे सरप्लस मींस सप्लाई एक्सेस में हो जाएगी। इससे प्राइस घटकर पी हो जाएगा, क्योंकि अपने एक्स सरप्लस की बिक्री बढ़ाने के लिए सेलर्स प्राइस को घटा देंगे। अब अगर प्राइस घटकर पी टू हो जाए तो डिमांड सप्लाई से ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, इस केस में डिमांड जो है वो सप्लाई से ज़्यादा है, जिससे शॉर्टेज हो जाएगा। शॉर्टेज किसका? सप्लाई का।
अब डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम होने से सेलर्स प्राइस को बढ़ा देंगे। क्यों बढ़ा देंगे? क्योंकि जो बायर्स हैं उनके बीच में कंपटीशन होगा, जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को खरीद सकें। अब डिमांड ज़्यादा और सप्लाई कम होने से सेलर्स प्राइस को बढ़ा देंगे, जिससे प्राइस फिर से ई पॉइंट पर निर्धारित हो जाएगा, जहां डिमांड एंड सप्लाई एक दूसरे के बराबर हैं। इस केस में इंडस्ट्री ई पॉइंट पर प्रोडक्ट के प्राइस फिक्स कर देती है और फर्म को उसी प्राइस पर अपने प्रोडक्ट को बेचना पड़ता है। इस डायग्राम में ई equilibrium point है, जहां equilibrium price O P fix हो गया है। तो इंडस्ट्री की प्रत्येक फर्म को ओ पी प्राइस पर ही अपना प्रोडक्शन बेचना होगा। अब फर्म के प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा हो या कम, प्राइस ओ पी ही रहेगा। इस प्रकार फर्म का demand curve O X axis के पैरेलल होगा। perfect competition में ए आर एम आर के बराबर होती है, इसीलिए A R M R curve एक दूसरे में कोइंसाइड होकर ओ एक्स एक्सिस के पैरेलल एक स्ट्रेट लाइन बना देते हैं। ए आर एम आर से हमारा मतलब average revenue and marginal revenue से है। Average revenue refers to revenue per unit of output and marginal revenue is the change in total revenue when one more unit of a commodity is sold. Next है हमारा effect of change in demand on price, यानी मांग में होने वाले परिवर्तन का कीमत पर प्रभाव। अगर सप्लाई को कांस्टेंट रखें, ठीक है, इसमें सप्लाई कर्व हमारा एस एस है, अगर हम सप्लाई को कांस्टेंट रखें तो डिमांड बढ़ने पर प्राइस बढ़ेगा और डिमांड कम होने पर प्राइस कम होगा। डायग्राम में ओ एक्स एक्सिस पर क्वांटिटी डिमांडेड और ओ वाई एक्सिस पर प्राइस है। एस एस सप्लाई कर्व है। स्टार्टिंग में डी डी एस एस को ई पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है। इस पॉइंट पर equilibrium price ओ पी और इक्विलिब्रियम क्वांटिटी ओ क्यू होगी। अब माना डिमांड बढ़कर डी डी से डी वन डी वन हो जाती है तो equilibrium point ई वन पर निर्धारित होगा। इससे ये पता चलता है कि जब डिमांड बढ़कर ओ क्यू से ओ क्यू वन हो जाएगी तो प्राइस भी ओ पी से ओ पी वन हो जाएगा। अब अगर डिमांड कम होकर डी टू डी टू हो जाती है तो एस एस को ई टू पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी, तो क्वांटिटी भी घटकर ओ क्यू टू और प्राइस कम होकर ओ पी टू हो जाएगा। इसे हम एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। जब डिमांड में चेंज होता है उस समय सप्लाई कांस्टेंट रहती है। अब हमने मान लिया कि सप्लाई जो है वो हंड्रेड है।
तो जब डिमांड बढ़ेगी यानी वो बढ़कर 120 हो जाती है, सपोज़, ठीक है, सप्लाई 100 है लेकिन डिमांड बढ़कर 120 हो गई, डी वन डी वन, तो प्रोड्यूसर्स क्या करेंगे? प्रोड्यूसर्स ज़्यादा प्रॉफिट के लिए प्राइस को बढ़ा देंगे। तो इसलिए जब डिमांड ज़्यादा होती है तो प्राइस भी बढ़ जाते हैं। और दूसरा केस, जब डिमांड, क्योंकि सप्लाई तो कांस्टेंट है 100, तो जब डिमांड हमारी कम हो जाएगी यानी 80 हो जाएगी, D two D two, suppose कर रहे हैं हम, डिमांड हमारी कम होकर 80 हो गई, तो प्रोड्यूसर्स अपनी बिक्री को बढ़ाने के लिए प्राइस को कम कर देंगे। तो दूसरा यानी कि जब प्राइस डिमांड घटती है तो प्राइस भी कम हो जाएगा। इसलिए डिमांड कम होने पर प्राइस कम और डिमांड ज़्यादा होने पर प्राइस ज़्यादा होगा। सेकेंड है हमारा effect of change in supply on price, यानी पूर्ति में होने वाले परिवर्तन का कीमत पर प्रभाव। अब अगर किसी प्रोडक्ट की डिमांड को कांस्टेंट रखें तो सप्लाई इंक्रीज होने से प्राइस कम होगा और सप्लाई डिक्रीज होने से प्राइस ज़्यादा होगा। सपोज प्रोडक्ट की डिमांड 100 है जो कांस्टेंट है, क्योंकि जब सप्लाई चेंज होती है तो डिमांड को कांस्टेंट रखा जाता है, क्योंकि जब डिमांड चेंज हो रही है तो ये मान लिया जाता है कि सप्लाई कांस्टेंट है, ठीक है। तो सप्लाई इंक्रीज होने से प्राइस कम होगा और सप्लाई डिक्रीज होने से प्राइस ज़्यादा होगा। सपोज प्रोडक्ट की डिमांड 100 है जो कांस्टेंट है और ई पॉइंट पर इक्विलिब्रियम में है। अब सप्लाई बढ़कर एस टू एस टू हो जाती है, माना 120 हो गई, तो क्या होगा? तो प्रोड्यूसर प्राइस को कम कर देंगे क्योंकि मार्केट में सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड कम है, तो प्राइस घटकर ओ पी टू हो जाएगा। अब सपोज़ सप्लाई घटकर एस वन एस वन हो जाती है, माना 80 हो गई, तो जब सप्लाई कम हो और डिमांड ज़्यादा तो प्राइस बढ़ते हैं, प्राइस ज़्यादा होगा, जिससे प्राइस ओ पी वन पर सेट हो जाएगा और इक्विलिब्रियम ई वन हो जाएगा। ये बात ध्यान रखनी है कि जब सप्लाई इंक्रीज़ होती है तो वो राइट वर्ड साइड शिफ्ट हो जाती है। क्यों शिफ्ट होती है? क्योंकि more sellers increases the supply in the market. और जब घटती है तो लेफ्ट वर्ड साइड शिफ्ट हो जाती है क्योंकि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन समझते हैं, लैंड, लेबर, एंटरप्रेन्योर, ठीक है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाती है, यानी अब मार्केट में गुड्स कम हो जाएंगी या गुड्स की सप्लाई कम हो जाएगी। Thanks for watching. Please like and subscribe my channel and click the bell icon for new notifications. Next video में हम पढ़ेंगे importance of time element in the determination of price.